हेलो स्टूडेंट, मैं शाइन लूथरा। आज हम करेंगे क्लास एट साइंस का chapter number two microorganism friends and foe के Keywords and question answers. इससे पहले की वीडियो में हमने इसका चैप्टर को एक्सप्लेन किया था, अच्छे से समझा था। अब हम इसके Keywords एंड Questions Answers करेंगे। फर्स्ट कीवर्ड है हमारा algae is a type of microorganism which basically lives in water and contains chlorophyll and can make their own food by photosynthesis. Algae एक तरह का माइक्रो ऑर्गेनिज्म होता है जो पानी में रहता है और क्या बनाता है, क्लोरोफिल कंटेन करता है, बनाता है एंड मेक देयर, और अपना खाना खुद बनाता है फोटोसिंथेसिस प्रोसेस से। एंटीबायोटिक्स क्या होते हैं? एंटीबायोटिक मेडिसिन होती हैं जो किल करती हैं और स्टॉप करती हैं। किसको किल और स्टॉप करती हैं? Stop the growth of the disease causing microorganism. जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म की वजह से जो बीमारी होती है, जो डिजीज़ होती है, उसको या तो मारती है या फिर उसकी ग्रोथ, ग्रोथ को जो है वो स्टॉप कर देती है, और उन्हीं को जो एंटीबायोटिक्स कहा जाता है। They are manufacturing by growing specific microorganism. इनकी जो एंटीबायोटिक्स की जो मैन्युफैक्चरिंग होती है, एक स्पेसिफिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म होता है जिसको ग्रो करने पे ये मेडिसिन जो हैं वो बनती हैं। एंटीबॉडीज़ क्या होता है? Antibodies are protein produced by white blood cells to identify the and destroy microbes which like bacteria and virus. Antibodies जो है वो क्या है? एक तरह का प्रोटीन है। एंटीबॉडीज़ आर प्रोटीन जो कि प्रोड्यूस्ड होता है। कहाँ पे प्रोड्यूस होता है? वाइट ब्लड सेल जो हमारी बॉडी के अंदर होता है वहाँ पे ये प्रोटीन जो है प्रोड्यूस होता है। और कैसे जो ये प्रोटीन प्रोड्यूस होता है किस लिए होता है? ये जो है जो हमारी बॉडी में माइक्रोब्स आ जाते हैं उनको डिस्ट्रॉय करता है, जिससे कि हमें बीमारी लगती है। उन माइक्रोब्स को, जैसे कि कोई भी बैक्टीरिया हमारी बॉडी में आ जाता है या वायरस आ जाता है, तो ये जो है उसको डिस्ट्रॉय करता है। ठीक है, हमारी जो बॉडी है वो एंटीबॉडीज़ बनाती है, जिसमें क्या होता है, प्रोटीन होता है, वो कहाँ बनता है, वाइट ब्लड सेल में। क्वेश्चन नंबर फोर है बैक्टीरिया। बैक्टीरिया जो है एक बहुत, बैक्टीरिया और माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म होता है, मतलब कि बहुत ही छोटा ऑर्गेनिज्म होता है ये। Some of bacterias are useful, कुछ बैक्टीरियाज हमारे लिए यूजफुल होते हैं और कुछ बैक्टीरिया से क्या हो जाती है, डिजीज़ हो जाती है, बीमारी हो जाती है। Bacteria are found in the large number everywhere. Bacteria हर जगह पाए जाते हैं, पानी में, मिट्टी में और, और हवा में। कैरियर क्या होता है? Some living beings carrier, some living beings carry the microorganism to spread disease called carrier. कुछ ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो अपने साथ जो है ना क्या लेके चलते हैं, सम लिविंग बींग्स, uh, कुछ सॉरी माइक्रो ऑर्गेनिज्म नहीं, कुछ लिविंग बींग्स ऐसे होते हैं जो अपने साथ माइक्रो ऑर्गेनिज्म लेके चलते हैं। ठीक है, कुछ ऐसे लिविंग बींग्स जैसे इंसेक्ट्स वगैरह आप कह लो या हाउस फ्लाई कह लो, कुछ ऐसे लिविंग बींग्स होते हैं जो अपने साथ माइक्रो ऑर्गेनिज्म लेके चलते हैं और वो जो है बीमारी फैलाते हैं, जिसको कैरियर कहा जाता है। यहाँ पे एग्जाम्पल दे रखा है हमें मक्खी का, फ्लाइज का, जो गार्बेज पे और एनिमल वेस्ट पे जो है एक्सट्रैक्ट पे बैठ जाती है और उसके साथ पैथोजन स्टिक्स जो है वो चिपक जाती है उसकी बॉडी पे और फिर वही पैथोजन स्टिक्स जो है वो हमारे खाने के ऊपर आके वो ट्रांसफ़र कर देती है। अगर हम उसी खाने को खा लेते हैं तो वहाँ उससे भी हमें डिजीज़ हो जाती हैं, ठीक है। पैथोजेंस क्या होते हैं? पैथोजेंस जो होते हैं कुछ ऐसे Microorganism होते हैं जो बीमारी फैलाते हैं, तो वही वो उसके साथ चिपक जाते हैं। अब है आगे कम्युनिकेबल डिजीज़। कम्युनिकेबल डिजीज़ वो होती है जो फैलती है एक हेल्दी पर्सन, इन्फेक्टेड पर्सन से हेल्दी पर्सन में चली जाती है। पानी और हवा के द्वारा या फिजिकल कॉन्टैक्ट से जो है वो कम्युनिकेबल डिजीज़ होती है। जैसे कि कई बार कोई स्नीज़ कर देता है, कोई छींक देता है, तो जो इन्फेक्टेड पर्सन है जिसको कोल्ड कफ हो रखा है, तो उस जो उसने स्नीज़ किया है उसके जो बैक्टीरिया जो वो हवा में आ जाते हैं और वही जो है फिर हम सांस लेते हैं तो हमारे अंदर चले जाते हैं, जिससे क्या होता है इन्फेक्टेड पर्सन से हेल्दी पर्सन इन्फेक्टेड हो जाता है, ठीक है। तो वो किससे हुआ है? हवा से हुआ है। कई बार ये पानी से भी होता है या फिर किसी के फिजिकल कॉन्टैक्ट में आते हैं तब भी, जैसे कि कोविड था, कोविड में भी ऐसे ही था। अब हम देखते हैं फर्मेंटेशन। फर्मेंटेशन क्या होता है? एक जो प्रोसेस होता है इसके अंदर क्या होता है, जो शुगर होती है ना उसको अल्कोहल में बदल जाती है। कैसे शुगर जो अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाती है? एक्शन ऑफ यीस्ट। यीस्ट जब काम करता है, जब उसमें यीस्ट डाली जाती है तो शुगर जो है वो अल्कोहल में बदल जाती है, उसी को जो है फर्मेंटेशन कहा जाता है। Fungi are a large group of organism, एक लार्ज ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म होता है which do not have chlorophyll, जिसके अंदर क्लोरोफिल नहीं होता, ना ही वो फोटोसिंथेसिस करता है, अपना खाना खुद भी नहीं बनाता। Some fungis look like plants, कुछ फंगी जो है वो प्लांट्स के जैसे दिखते हैं, but they can not make their own food like plants, लेकिन वो प्लांट्स की तरह खाना नहीं बनाते अपना खुद का। Most of the fungi are saprophytes, कुछ फंगी जो होते हैं वो सेप्रोटाइप्स होते हैं and feed on dead decaying animals and plant. वो कहाँ से खाना खाते हैं? डेड और डिकेन एनिमल और प्लांट से। लेकिन कुछ फंगिस कैसे होते हैं? पैरासाइट्स होते हैं जो कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स के साथ जो रहते हैं और बीमारी भी जो है जिसकी वजह से आ, जो पैरासाइट्स होते हैं ना, दे लिव ऑन, ये किसके ऊपर रहते हैं? They live on living things, ये लिविंग थिंग्स के ऊपर रहते हैं एंड कोज डिजीज, और पैरासाइट्स की वजह से बीमारियां भी फैलती है और ये लिविंग थिंग्स पे रहते हैं, वहीं से अपना खाना खाते हैं, जैसे कि यीस्ट, मशरूम और ब्रेड मोल्ड। अब है लैक्टोबैसिलस। लैक्टोबैसिलस क्या होता है? लैक्टोबैसिलस एक बैक्टीरिया है जो प्रमोट होता है। Lactobacillus bacteria promote the formation of curd from milk. Milk के बनने के टाइम, मिल्क की फॉर्म, जो कर्ड फॉर्मेशन होता है ना मिल्क के अंदर, दूध से जब दही बनता है उस टाइम पे जो लैक्टोबैसिल बैक्टीरिया होता है प्रमोट हो जाता है, बढ़ जाता है। जब एक पहले से ही जमा हुआ दही, when little of pre made curd, जो पहले से ही दही जमा होता है, उसको जो है ऐड किया जाता है थोड़े से गर्म दूध के साथ, वार्म मिल्क के साथ। Then lactobacillus bacteria जो होते हैं वो प्रेजेंट हो जाते हैं कर्ड में, मल्टीप्लाई हो जाते हैं इन मिल्क, दूध के अंदर, ठीक है। प्रेजेंट इन कर्ड, जो यानी कि जो प्रीमेड कर्ड था वो जो हमने दूध में मिलाया था, उस कर्ड के जो बैक्टीरिया होते हैं वो दूध के अंदर मल्टीप्लाई हो जाते हैं मिल्क के अंदर, और जो है उसको कन्वर्ट कर देते हैं कर्ड में। Microorganism, those organism which are too small, वो इतने छोटे होते हैं कि उसको हम बिना माइक्रोस्कोप के देख भी नहीं सकते, ठीक है। कुछ Microorganism यूजफुल होते हैं और कुछ हमारे लिए हार्मफुल होते हैं। नाइट्रोजन साइकिल अब हम देखेंगे, नाइट्रोजन साइकिल क्या होता है। हमारी एटमॉस्फेयर के अंदर 78% जो है वो नाइट्रोजन गैस पाई जाती है, जो कि लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए क्या होती है, एसेंशियल, जो ज़रूरी होती है उनके लिए, लिविंग ऑर्गेनिजम्स के लिए। लेकिन ये जो नाइट्रोजन गैस है वो डायरेक्टली प्लांट्स और एनिमल्स इसको जो है वो नहीं ले सकते। तो फिर किस तरीके से इसको लेते हैं वो हम समझते हैं इसके अंदर। नाइट्रोजन जो है एक फिक्सिंग बैक्टीरिया होता है जो कि राइजोबियम होता है, वो क्या करता है, fix it to the soil taking it from the atmosphere which is convert into usable form. जो राइजोबियम बैक्टीरिया जो होता है वो एटमॉस्फेयर से नाइट्रोजन गैस को लेता है और उसको कन्वर्ट कर देता है एक यूजेबल फॉर्म के अंदर, ठीक है। वो पानी के अंदर सॉल्युबल हो जाता है, जब वो बैक्टीरिया उस नाइट्रोजन गैस को कन्वर्ट कर देता है तो पानी में सॉल्युबल हो जाता है। जब पानी में वो सॉल्युबल हो जाता है तो जो मिट्टी के अंदर पानी जो होता है उसमें वो घुल मिल जाता है, ठीक है। अब देखो जो पौधे हैं वो मिट्टी में ही क्या किए जाते हैं, मिट्टी में लगाए जाते हैं। तो इसका मतलब क्या है कि मिट्टी को क्या मिल जाती है, नाइट्रोजन मिल जाता है। और उसी नाइट्रोजन से फिर जो प्लांट्स होते हैं वो क्या बनाते हैं, प्रोटीन बनाते हैं, ठीक है। तो इसी तरीके से राइजोबियम की वजह से जो नाइट्रोजन गैस होती है जो एटमॉस्फेयर से लेता है राइजोबियम और उसको यूजेबल फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है एक सॉल्युबल फॉर्म में, जो कि मिट्टी में फिर वो पानी के द्वारा जो उसमें मिक्स हो जाती है नाइट्रोजन, ठीक है। These are use by plant और एनिमल, फिर ये प्लांट और एनिमल द्वारा यूज़ की जाती है। जब प्लांट और एनिमल मर जाते हैं तो जिस जगह पर मरते हैं, जहाँ पे जो मिट्टी होती है उस मिट्टी में भी बैक्टीरिया और फंगी पाए जाते हैं। अब ये जो बैक्टीरिया और जो फंगी हैं ये क्या करते हैं, जो प्लांट्स और एनिमल जो मर जाते हैं उनके ऊपर जो नाइट्रोजन वेस्ट होता है उसको अब कन्वर्ट करते हैं। किसमें कन्वर्ट कर देते हैं, नाइट्रोजीनियन कंपोनेंट्स के अंदर कन्वर्ट कर देते हैं, जो कि वापस फिर से जो है वो प्लांट्स में यूज़ किया जाता है, ठीक है। और उसके बाद ये जो नाइट्रोजीनियस वेस्ट जो है, जो मरे हुए प्लांट्स और एनिमल्स के ऊपर जो था, उसमें से देखो क्या हुआ, जो प्लांट्स और एनिमल मरे तो कुछ जो मिट्टी के अंदर बैक्टीरिया और फंगी थे उन्होंने क्या करा, उस नाइट्रोजीनियस वेस्ट को कन्वर्ट कर दिया नाइट्रोजन कंपोनेंट्स के अंदर। उन्हीं नाइट्रोजीनियस वेस्ट को कुछ दूसरे बैक्टीरियाज ने क्या करा, देखो सारे तो यहाँ पे वो यूज़ नहीं हुए, कुछ जो है वो वहाँ पे यूज़ हुए थे नाइट्रोजन वेस्ट, और जो बाकी नाइट्रोजन वेस्ट थे उसको दूसरे बैक्टीरिया ने क्या करा, उसका जो दूसरा बाकी का जो हिस्सा था उसको नाइट्रोजन गैस में कन्वर्ट कर दिया। जब नाइट्रोजन गैस में उसको कन्वर्ट कर दिया तो वो एटमॉस्फेयर में वापस चले गए। This is called the nitrogenous cycle. इसी को जो नाइट्रोजीनियस साइकिल कहा जाता है। यहाँ पे मेन चीज़ आपको समझनी है, जो प्लांट और एनिमल मर गए थे उनका जो नाइट्रोजन वेस्ट था और जो मिट्टी में उस समय बैक्टीरिया और फंगी थे उन्होंने उसको जो है न्यूट्रोजीनियस कंपोनेंट में चेंज कर दिया था ताकि प्लांट्स उसको फिर से यूज़ कर सकते हैं। और बाकी का जो नाइट्रोजनियस वेस्ट था उसको क्या किया गया था, बाकी दूसरे बैक्टीरिया ने नाइट्रोजन गैस में चेंज कर दिया ताकि वापस एटमॉस्फेयर में चले जाए। नाइट्रोजनियस फिक्शन हमने इसी में जो हमने ऊपर पढ़ा ना उसी में वैसे ये सेम उसी के अंदर से ही निकलता है। देखो कुछ बैक्टीरिया की बात हो रही थी यहाँ पर हमारी, यहाँ पे भी हमने पढ़ा था ना कि आ, कुछ ऐसे बैक्टीरिया होते हैं, फिक्सिंग बैक्टीरिया जो होते हैं जो कि कन्वर्ट कर देते हैं, वही चीज़ हम यहाँ पे पढ़ेंगे। सम बैक्टीरिया, कुछ बैक्टीरिया होते हैं, साथ में कुछ ब्लू ग्रीन एल्गी भी होती हैं जो क्या करती हैं, are able to fix nitrogen from the atmosphere to enrich soil with the nitrogen soluble from the increase fertility of soil, है ना। और इसी प्रोसेस को जो है वो क्या कहा जाता है, नाइट्रोजन फिक्सन फिक्शन कहा जाता है कि जो वो एटमॉस्फेयर से लेते हैं कुछ बैक्टीरिया, यानी कि जो राइजोबियम है, जो ब्लू ग्रीन कलर की एल, एल्गी है, वो एटमॉस्फेयर से जो नाइट्रोजन नाइट्रोजन गैस जो लेते हैं उसको कन्वर्ट कर देते हैं किसमें, यूजेबल फॉर्म के अंदर, सॉल्युबल फॉर्म के अंदर कन्वर्ट कर देते हैं। और फिर वो क्या करते हैं, मिट्टी की फर्टिलिटी को इंक्रीज करता है नाइट्रोजन, ठीक है, जब वो कन्वर्ट हो जाता है तो इसी प्रोसेस को नाइट्रोजन फिक्शन कहा जाता है। पेस्चराइजेशन वो होता है कि जो हमारे घरों में दूध आता है ना, तो दूध आने से पहले जो फैक्ट्रीज में होता है वहाँ पे सेवेंटी पर सेवेंटी डिग्री के ऊपर फिफ्टीन टू थर्टी सेकेंड तक उसको गर्म किया जाता है। देखो फिफ्टीन टू थर्टी सेकेंड कितना कम है, बस उतनी देर तक सेवेंटी डिग्री पर उसको गर्म करते हैं, फिर एकदम से सडनली उसको चिल्ड कर देते हैं और स्टोर कर देते हैं, ताकि जो उसके अंदर माइक्रोब्स जो उसमें ग्रो कर रहे थे उनसे उसको बचाया जा सके। या तो वो माइक्रोब्स बिल्कुल ही मर जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं, या फिर उनमें माइक्रोब्स जो है ना बिल्कुल इस प्रोसेस से क्या होता है, जो सेवेंटी डिग्री पे वो गर्म करते हैं फिफ्टी टू थर्टी सेकेंड के लिए, उसके बाद ठंडा करने के बाद जो स्टोर करते हैं, इससे वो जो माइक्रोब्स की जो ग्रोथ हो रही होती है दूध में उससे उसको बचा लेते हैं, ठीक है, प्रिवेंट कर लेते हैं। और यही जो प्रोसेस है ये किसने डिस्कवर किया था, लुइस पास्चर ने ये डिस्कवर किया था, इसलिए इसका नाम क्या रखा गया है, इसलिए इसको पेस्चराइजेशन कहा जाता है, ठीक है। पैथोजेंस क्या होते हैं, कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जो बीमारी फैलाते हैं, जैसे कि बीमारी होती है, जैसे कि पैथोजेंस can be, ये बैक्टीरिया भी हो सकते हैं, वायरस भी हो सकते हैं, प्रोटोजोआ और फंगी भी होते हैं, ठीक है, ये सारे पैथोजेंस होते हैं। प्रिजर्वेशन क्या होता है, ये एक प्रोसेस है जिसके अंदर खाने को ना प्रिजर्व किया जाता है, बचाया जाता है, किससे, from the action of microorganism is called food preservation. उन Microorganism से बचाया जाता है जो हमारे खाने को ख़राब करते हैं, उसको प्रिजर्वेशन कहा जाता है।
प्रोटोजोआ एक ग्रुप ऑफ सिंगल सेल है जो कि micro protozoa are the group of single celled organism है। क्या है? Group of single celled organism है which are classified as animal. Protozoa are found in कहाँ पे पाया जाता है? पोन्ड में, लेक में, डर्टी वाटर, ड्रेन्स में, रिवर में, सी वाटर में। Disease like dysentery and malaria cause by protozoa. Protozoa से भी ये बीमारियाँ होती हैं, यहाँ पे लिखी हुई है डायनेस्ट्री और मलेरिया होता है। और जो प्रोटोजोआ के दो एग्जाम्पल दे रखे हैं, अमीबा और पैरामीस, पैरामीशियम, ठीक है। राइजोबियम बैक्टीरिया हमने ऊपर पढ़ा था, जो कि कहाँ होता है? Rhizobium is a bacteria that is situated in the root of leguminous plants में की जो रूट्स हैं वहाँ पे ये पाया जाता है, सिचुएटेड होता है। और ये क्या करता है, इसका काम क्या होता है? इसका काम होता है एटमॉस्फेयर से नाइट्रोजन को लेना, उसको किसमें कन्वर्ट करना, इनटू सॉल्युबल फॉर्म में उसको बदलना, ये इसका काम होता है। Which can observe by the plant, जो कि प्लांट्स के द्वारा ऑब्जर्व की जाती है फिर नाइट्रोजन बाद में, ठीक है। वैक्सीन्स क्या होती हैं? Vaccine are nothing but the nitro introduction of dead and weakened microbes होते हैं जो हमारी बॉडी में। वैक्सीन क्या है? वो कुछ नहीं है, लेकिन वो एक मरे हुए और वीकेंड माइक्रोब्स हैं जो कि हमारी बॉडी में, अ, होते हैं या डाले जाते हैं वैक्सीन के थ्रू। बॉडी जो है उस समय पे क्या करती है, जब हमें वैक्सीन लगती है तो हमारे अंदर क्या आ जाते हैं, डेड और वीकेंड माइक्रोब्स आ जाते हैं। और वो उस जब वो माइक्रोब्स आ जाते हैं तो हमारी बॉडी जो क्या करती है, फाइट करती है और किल करती है। किससे? By producing suitable antibodies in the blood, है ना। तो जो हमारी बॉडी के अंदर फिर उस समय क्या हो जाता है, अ, body fight and kill them by producing suitable antibodies in the blood. These antibodies remain in the blood to person for a very long time and fight against the some microorganism and kill them if they happen to enter the body again. Thus the vaccine develop the immunity from a disease. देखो जो वैक्सीन क्या होते हैं, जैसे छोटे जब बच्चे होते हैं, जैसे पोलियो का या चिकन पॉक्स का, उनको क्या लगाया जाता था, वैक्सीन लगाया जाता था। जैसे कि अब कोविड के टाइम पे भी हम सबको वैक्सीन लगा है। तो ये क्या है, वो कह रहे हैं कुछ भी नहीं है, जो मरे हुए और जो वीक माइक्रोब्स होते हैं ना, वो ही हमारी बॉडी के अंदर डाल दिए जाते हैं, जिससे क्या होता है, हमारी बॉडी ना, हमारी बॉडी एंटीबॉडीज़ बनाती है, ठीक है। और जो एंटीबॉडीज़ जब बन जाती है हमारी बॉडी में, तो ये, अ, जो भी वायरस या बैक्टीरिया हमारी बॉडी के अंदर आता है तो फिर उससे लड़ने की इसके अंदर क्या होती है, पावर आ जाती है, है ना। उसके अंदर वो पावर आ जाएगी कि जो भी हमारे ऊपर वायरस या बैक्टीरिया अटैक करेगा उससे लड़ने की हमारे अंदर इम्यूनिटी आ जाती है, वो डेवलप हो जाती है हमारी बॉडी के अंदर, ठीक है। तो यही काम जो है वो वैक्सीन करती है। वायरस क्या होते हैं? Virus are the smallest microorganism. एक ये ऐसे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं which can reproduce and develop only inside the cell of the host organism which may be animal, plants और बैक्टीरिया। इस तरह के सबसे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं जो रिप्रोड्यूस होते हैं, दोबारा बनते हैं, रिप्रोड्यूस होते हैं और डेवलप होते हैं। कहाँ पर? Inside the cell of the host organism.
यानी कि जो होस्ट ऑर्गेनिज्म होता है ना, उसके अंदर ये रिप्रोड्यूस होते हैं। ये एनिमल्स में भी हो सकते हैं, प्लांट और बैक्टीरिया में भी। अब ये होस्ट ऑर्गेनिज्म क्या है? ये जैसे कि मान लो कोई वायरस है, ठीक है, जब तक वो हमारे अंदर नहीं जाएगा, अगर कोई स्नीज करता है, ठीक है, या जो कोई स्नीज करता है तो उसके जो उस टाइम पे जो बैक्टीरियाज होते हैं, ठीक है, अगर जब तक वो हमारे अंदर नहीं जाएंगे ना, तब तक वो रिप्रोड्यूस नहीं होंगे, ठीक है। जब वो हमारे अंदर चले जाते हैं तो वो क्या हो जाते हैं, वो होस्ट ऑर्गेनिज्म का जो अंदर जाके जब हमारी बॉडी के साथ जब वो मिल जाते हैं तो अंदर जाते ही वो रिप्रोड्यूस होने शुरू हो जाते हैं, बढ़ने शुरू हो जाते हैं। यानी कि वो वायरस जो है वो अंदर हमारे बॉडी में जाके बढ़ना शुरू हो जाता है। जैसे कि कोविड के टाइम पे हुआ था, कोई भी अगर छींकता था तो जो उस हम तभी कहते थे मास्क लगाने के लिए, क्योंकि वो जो वायरस अगर उस सामने वाले पर्सन का या उसने छींका है, जो वो चीज़ जब हमारे अंदर जाएगी ना तब वो रिप्रोड्यूस होगी, अदरवाइज वो रिप्रोड्यूस नहीं हो रही। अगर किसी ने स्नीज किया है तो वो वायरस जो है वो वहाँ पे पड़ा हुआ कहीं पे भी, तो वो वहाँ पे रिप्रोड्यूस नहीं हो रहा। जब वो अंदर जा रहा है तब वो रिप्रोड्यूस हो रहा है हमारे अंदर, ठीक है। तो यही लिखा है कि तब वो रिप्रोड्यूस और डेवलप होता है only inside the cell of the host organism, चाहे वो एनिमल्स हो, प्लांट्स हो या बैक्टीरिया में वो जो है वो आ, जो है ये सब क्या हो जाता है, रिप्रोड्यूस हो जाता है। Virus are the agents of disease. Virus क्या है, डिजीज़ का एजेंट है। The human disease such as, अब इंसान के अंदर चाहे वो कोल्ड हो जाए, कोल्ड का वायरस भी फैल जाता है ना, है ना, और इन्फ्लुएंजा मतलब फ्लू हो जाए, पोलियो, चिकन पॉक्स और कफ, इन सब का वायरस जो है वो क्या हो जाता है, फैलता है। ह्यूमन डिजीज़ है ये सारी जो यहाँ पे लिखी हुई हैं, ठीक है। तो आपको समझ आ गया वायरस जो है कैसे काम करता है, हमारी बॉडी के अंदर जाके वो रिप्रोड्यूस बढ़ना शुरू होता है। वैसे वायरस अगर आप कहीं पे भी पड़ा तो उसको कोई इतना इफेक्ट नहीं होता। यीस्ट क्या होता है, yeast is the type of fungi. Yeast is use to baking industry, making bread, bread बनाने के लिए यूज़ किया जाता है, एक तरह का फंगी होता है। Yeast is also use for the production of alcohol बनाने के लिए भी यूज़ किया जाता है। Yeast is a capable of converting sugar into alcohol. Yeast जो है वो कैपेबल होता है कि वो शुगर को अल्कोहल में कन्वर्ट कर सके, ठीक है। तो ये हमारे हो गए Keywords. अब हम करेंगे इसके क्वेश्चन एंड Answers. अब फर्स्ट है इसमें Philips, microorganism can be seen with the help of microscope की हेल्प से हम इसको देख सकते हैं। जो ब्लू ग्रीन कलर की एल्गी होती है fix nitrogen directly from the air and enhance the fertility of soil. Blue green colour की एल्गी जो है नाइट्रोजन क्या करती है, बदल देती है, फिक्स कर देती है। कहाँ से लेती है वो, एयर से लेती है और उसको फर्टिलिटी की जो उपजाऊ शक्ति बढ़ाने के लिए यूज़ की जाती है। Alcohol is produce with the help of yeast. Alcohol जो है वो किससे प्रोड्यूस होता है, यीस्ट की हेल्प से वो जो प्रोड्यूस होता है। Cholera is the caused by bacteria. ये जो बीमारी किससे फैलती है, बैक्टीरिया से होती है। उसके बाद tick the correct answer. Yeast is use the production of alcohol. The following is an antibiotic. इसमें से एंटीबायोटिक कौन सी है, streptomycin. Carrier of, carrier of malaria causing protozoa is female anopheles mosquito जो है, जो अपने साथ मलेरिया को लेके चलती है, अपने साथ उठा के चलती है मलेरिया की बीमारी को, वो, वो उस फीमेल मॉस्किटो का नाम यहाँ पे लिखा हुआ है।
The most common carrier of communicable diseases house fly, मक्खी फैलाती है सबसे ज़्यादा ये जो बीमारी है। उसके बाद the bread of idli dough rise is because, अब जो ब्रेड ऑफ इडली जो डो है वो क्यों इतनी ऊपर की तरफ उठ जाती है, क्योंकि उसके अंदर ग्रोथ हो जाती है यीस्ट के सेल्स की। The process of conversion of sugar into alcohol into fermentation, अब शुगर का अल्कोहल में बदलना, इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, फर्मेंटेशन कहा जाता है। ला इसमें इसका देखो मैचिंग है, जो बैक्टीरिया है उसकी वजह से क्या हो जाती है, क्लोरेला बीमारी हो जाती है। राइजोबियम एक फिक्सिंग नाइट्रोजन बैक्टीरिया है। लैक्टोबैसिलस क्या है, कर्ड को सेट करने के लिए यूज़ किया जाता है, ये भी बैक्टीरिया है। यीस्ट क्या, ये भी यूज़ किया जाता है बेकिंग सोडा के, ब्रेड को बनाने के लिए, बेकिंग करने के लिए। प्रोटोजोआ क्या है, ये मलेरिया हो जाता है इससे। और वायरस क्या है, इसकी वजह से जो है वो एड्स हो सकता है, ठीक है। Can microorganism be seen with the naked eyes, क्या हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म को नेक्ड आई से देख सकते हैं, अगर नहीं तो how can they be seen, कैसे फिर हम इसको देख सकते हैं। No microorganism can not be seen with the naked eyes, they are very small, क्योंकि वो बहुत छोटे होते हैं। They can be seen with the help of microscope की हेल्प से देख सकते हैं। What are the major group of microorganism, कौन कौन से मेजर ग्रुप है माइक्रो ऑर्गेनिज्म के, bacteria, fungi, protozoa and some algae. Name the microorganism which can be fix atmospheric nitrogen in the soil. उस माइक्रो ऑर्गेनिज्म का नाम बताना है जो नाइट्रोजन को मिट्टी के लिए जो तैयार करता है ना, उसके फॉर्म को बदलता है, तो उस बैक्टीरिया का नाम है rhizobium. Bacteria such as rhizobium and certain blue algae होती है। दो चीज़ें, एक तो राइजोबियम, दूसरा ब्लू ग्रीन कलर की एल्गी है, जो कि क्या करती है, present the soil can fix atmospheric nitrogen and convert into the usable nitrogenous component में बदल देती है उसको। वो कौन बदल देता है, राइजोबियम। और ब्लू ब्लू ग्रीन कलर की एल्गी जो है, जो एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन होती है ना, उसको वो कन्वर्ट कर देती है यूजेबल नाइट्रोजीनियस कंपोनेंट के अंदर। फिर वो सॉल्यूबल फॉर्म में, मन की पानी में वो मिक्स हो जाती है और फिर उसको मिट्टी में हम यूज़ कर सकते हैं, प्लांट्स की जो मिट्टी होती है। Which are used by plants, फिर प्लांट्स के द्वारा यूज़ की जाती है फॉर the synthesis, और उससे उससे फिर क्या बनता है, प्रोटीन बनता है और बहुत सारे और भी कंपोनेंट्स बनते हैं। फिर टेन यूजफुलनेस Microorganism लिखने हैं, या कि जो write the ten lines of usefulness of microorganism, हमारी लाइफ के अंदर किस तरीके से माइक्रो ऑर्गेनिज्म यूज़ किया जाता है, कैसे हमारे लिए यूजफुल है, टेन चीज़ें, टेन लाइंस बतानी है। तो पहला है लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया है जो दही जमाने के लिए यूज़ किया जाता है, पहला तो यही यूजफुलनेस है। दूसरा ये है इसके अंदर microorganism are also use in bread वगैरह, पेस्ट्री और केक बनाने के लिए यूज़ किया जाता है, एनवायरनमेंट को साफ करने के लिए यूज़ किया जाता है। Bacteria also use agriculture to increase the soil fertility of fixing nitrogen के लिए यूज़ होता है, जो राइजोबियम यूज़ होता है इसके अंदर एग्रीकल्चर के लिए।
उसके बाद Microorganism जब जैसे यीस्ट है, ये यूज़ किया जाता है अल्कोहल की प्रोडक्शन के लिए। They are use to make vaccines बनाने के लिए, एंटीबॉडीज़ बनाने के लिए। इसके साथ साथ जो है ये खाने को प्रिजर्व करने के लिए यूज़ किया जाते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म, है ना। प्रिजर्वेटिव, कुछ Microorganism ऐसे होते हैं जो प्रिजर्वेटिव के लिए यूज़ किए जाते हैं। Microorganism are use to make manure, खाद बनाने के लिए यूज़ किए जाते हैं। कुछ ऐसे बैक्टीरिया जो होते हैं जो बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट ऑफ सीवेज के लिए जो है वो यूज़ किए जाते हैं, जो हमने सब चैप्टर में अच्छे से समझा था। अब यहाँ पे एक छोटा सा शॉर्ट नोट लिखना है किसके ऊपर, हार्मफुल इफेक्ट Microorganism कि, अ, हम, अ, Microorganism के हार्मफुल इफेक्ट कौन-कौन से हैं वो अब हमें यहाँ पे बताने हैं। बहुत सारे ऐसे Microorganism होते हैं जो हार्मफुल होते हैं बहुत तरीक़ों से। कुछ Microorganism की वजह से क्या फै-, फैलती है, बीमारी हो जाती है ह्यूमन बीइंग के अंदर, प्लांट्स के अंदर, एनिमल्स के अंदर। और कुछ ऐसी डिजीज़ हो जाती हैं microorganism, such disease causing microorganism की वजह से कुछ बीमारियां हो जाती हैं जिसको पैथोजेंस कहा जाता है। सम Microorganism क्या करते हैं, खाने को ख़राब कर देते हैं, कपड़े को, लेदर को ख़राब कर देते हैं। और बहुत, अ, मैनी कम्युनिकेबल डिसीज़ जैसे कि cholera, common cold, chicken pox, tuber, uh, tuberculosis जो है सब इसी Microorganism की वजह से फैलती हैं। फूड पॉइजनिंग हो जाती है। अ, food poisoning is also the caused by microorganism. कुछ Microorganism जो खाने पे आके, अ, मक्खियों वगैरह की वजह से जो फैलते हैं, वो खाने पे आके बैठ जाते हैं और उससे फिर वो खाना हम खा लेते हैं तो उससे क्या हो जाती है, फूड पॉइजनिंग हो जाती है। What are the antibodies? Antibodies क्या होती हैं and what precautions must be taken while taking antibodies, और हमें क्या प्रिकॉशंस लेनी चाहिए। एंटीबॉडीज़ नहीं, antibiotics. What are the antibiotics क्या होती है और हमें क्या प्रिकॉशंस लेनी चाहिए जब हम एंटीबायोटिक्स लेते हैं। ये एक मेडिसिन होती है एंटीबायोटिक जो कि किल करती है, स्टॉप करती है ग्रोथ को। जो Microorganism से जो बीमारियां होती है ना, उस बीमारियों को या तो मार देती है हमारी बॉडी के अंदर या फिर उसको स्टॉप कर देती है। उसी को हम एंटी एंटीबायोटिक आएगा यहाँ पे। Causing organism are called antibiotic. यहाँ पे, यहाँ पे आप एंटीबायोटिक कर लेना। और यहाँ पे जो है दो एंटीबायोटिक्स के नेम दे रखे हैं, सेप्ट्रोमाइसिन एंड टेट्रासाइक्लिन, ठीक है, ये दो एंटीबायोटिक्स के नेम है। फॉलोइंग अब कौन-कौन से हमें प्रिस्क्रिप्शंस जो हैं वो यहाँ पर हमें यूज़, अ, क-, अ, प्रिकॉशन, सॉरी, कौन से प्रिकॉशंस लेने हैं हमें कि जो antibodies must be taken only the advice of qualified doctor. देखो यहाँ पे जो कई कई जगह पे एंटीबॉडीज़ आ गया है, यहाँ पे आप एंटीबायोटिक कर लेना, ठीक है, थोड़ी सी कन्फ्यूजन की वजह से टाइप हो गया होगा ये। यहाँ पे आप एंटीबायोटिक कर लेना, ऊपर भी आपको एंटीबायोटिक करना है। एंटीबायोटिक जो है वो क्या कर, करना है, तभी लेना है जब डॉक्टर बोलेगा, उससे उसके अलावा आपको खुद से नहीं लेना। और one must finish the course prescribe the doctor, जब तक लेना है जब तक डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब कर रखा होता है पूरा कोर्स करना होता है एंटीबायोटिक का। Antibiotics must be avoid when, when not need और इन the wrong dose, जब उसकी ज़रूरत नहीं है तो उसको नहीं लेना। यहाँ पे तीन जगह पे आपको ऊपर, दो जगह पे नीचे आपको एंटीबायोटिक करना है एंटीबॉडीज़ की जगह पे, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जो है ये Question Answers और Keywords कंप्लीट हो जाते हैं। होपफुली आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो। वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you.